Rajasthan क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष और कांग्रेस नेता Vaibhav Gehlot ने प्रदेश में हो रहे निकाय चुनाव में कांग्रेस की जीत का दावा किया। तखतगढ़ दौरे पर आए Vaibhav Gehlot ने First India News से खास बातचीत में कहा कि पिछले दो सालों में राज्य सरकार ने कई महत्वपूर्ण योजनाएं चलाई। कोरोना मैनेजमेंट को लेकर भी सरकार ने बहुत ही अच्छा काम किया और इसे लेकर जनता में कांग्रेस के प्रति उत्साह है। साथ ही उन्होंने किसान आंदोलन को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा। कांग्रेस नेता Vaibhav Gehlot से खास बातचीत की सहयोगी शिव प्रकाश पुरोहित ने।
प्रदेश में 28 जनवरी को निकाय चुनाव होने हैं और पिछले दो दिनों से Vaibhav Gehlot लगातार मारवाड़ के दौरे पर रहे हैं। कई जगह उन्होंने चुनाव प्रचार भी किया है। तो सबसे पहले तो हम उनसे बात करते हैं क्योंकि चुनाव का प्रचार थम गया है। अब सर, आपने भी पिछले दो दिनों में कंपेनिंग की है, किस तरह का जो है मतदाताओं में रुझान है, क्या मानना है इन निकाय चुनाव में कांग्रेस का प्रदर्शन कैसा रहेगा?
मेरा मानना है कि इस बार निकाय चुनाव में कांग्रेस पार्टी अच्छा प्रदर्शन करेगी, चाहे वो सोजत की बात हो जहां मैं चौबीस तारीख को चुनाव प्रचार में गया था, उसके बाद कल 25 तारीख को पोखरण नगर पालिका के चुनाव के संबंध में मेरी वहाँ मीटिंग हुई और आज यहाँ पे सुमेरपुर विधानसभा के तहत तखतगढ़ नगर पालिका के लिए मैं प्रचार में आया हूँ। तीनों ही जगह जहाँ जहाँ मेरा जाना हुआ, जनता में बेहद उत्साह है, कार्यकर्ताओं में उत्साह है और मैं मानता हूँ कि तीनों ही जगह पे कांग्रेस का वोट बनेगा।
पिछले दो सालों में जिस तरह से राज्य सरकार का कार्यकाल रहा है और उन उपलब्धियों को लेकर के कांग्रेस जनता के बीच जारी।
हाँ, दो साल का जो कार्यकाल रहा, शानदार कार्यकाल है। जिस तरीके से सरकार ने जो दो बजट निकले हैं उसमें जो विभिन्न क्षेत्रों के विभिन्न वर्गों के लिए जो बेहतरीन घोषणाएं की हों, चाहे हम यहाँ की बात करें विशेष तौर पे पाली मारवाड़ की, तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी महती योजना थी माही बांध से जवाई बांध को पानी की सप्लाई का, सौ करोड़ की जो ये घोषणा हुई, ये अपने आप में बहुत अहम घोषणा थी, क्योंकि इस पूरे इलाके में विशेष तौर पे हम बात करें सुमेरपुर पाली, यहाँ के जनता की हमेशा मांग रही है पानी की उपलब्धता की।
किसान आंदोलन की बात की जाए, लगातार सुबह मुख्यमंत्री जी ने भी कहा था कि केंद्र सरकार के अड़ियल रवैये के कारण ये इतना लंबा खींच रहा है। आपका क्या मानना है और आगे किस तरह से इस किसान आंदोलन को लेकर के हल निकलने का प्रयास होना चाहिए?
देखिए, ग्यारह दौर बारह दौर कितनी वार्ताएं विफल हो गई इनकी, ये वार्ताओं पे वार्ता कर रहे हैं। मेरा मानना है खुद ये अपना समय निकाल रहे हैं कि किस तरीके से किसान टूट जाएं। जिस तरीके से किसानों ने इस बार मोर्चा संभाला है, किसानों ने एक तरीके से मजबूत रह के पूरे दिल्ली को घेर के बैठे हुए हैं और उसके बावजूद भी केंद्र सरकार अड़ियल रवैया रुख अपना रखा है। मेरा मानना है इनको एक केंद्र सरकार को सकारात्मक पहल करते हुए इस किसान आंदोलन को ख़त्म करना चाहिए, जो उनकी जायज़ मांगे हैं उसको पूरी करनी चाहिए।
तखतगढ़ में बदलाव होगा और कांग्रेस ने जिस तरह से किसान आंदोलन को लेकर के उनका कहना है कि इसको समाप्त करने के लिए सकारात्मक पहल होनी चाहिए ताकि किसान एक बार फिर वापस घरों की ओर लौट सके। First India News के लिए सहयोगी भवानी सिंह के साथ शिव।